पूर पूर नहीं था या कोई शेतानी कर रहा था तीचर क्लास से निकल दूसरी क्लास में चली गई वो बच्चा दूसरे बच्चों से यह कहता पाए गया कि टीचर ने मुझे डांट हाथ काट लूँगा और टीचर को जेल पहुचा दोगा इंट्रेस्टिंग दूसरा किस्सा एक टीचर बच्चों की कॉपी चेक कर रही थी किसी क्लास में जिस क्लास में कर रही थी वो दूसरी क्लास के बच्चे की कॉपी चेक कर रही थी इमर्जेंसी में तो उन्होंने दूसरी क्लास में उस क्लास के बच्चे को बुलाया और काम ना पूरा होने पे थोड़ा सा डांट लिया मर खटन हो नहीं, बच्चा घर चला गया अगले दिन उस बच्चे की मा स्कूल में भुन-बुनाती हुई आई और उसने यह कहा कि मेरे बच्चे को सरयाम दूसरी क्लास में पीटा गया और उसकी बेज़ती की गई पिंस्पल ने बुलाया नश्चार दोस्तों मैं लगी दिमान मेरे बहुत सारे कुलेग जो है या सब्सक्राइबल जो है मेरे बुझे जानते हैं कि मैं एक्टिंग एंड डांस टीचर हूँ मेरे पस का इसकूल्स का काम है और मैं यह काम 2003 से करता रहा हूँ तो आज एक बहुत अच्छी वीडियो आई मेरे पास जो कि मतलब हर सवाल जो आज कल की टीचर्स के और पेरेंस के दर्म्यान उठते हैं उनका बहुत अच्छे से विशलेशन करके अनुराग भाई ने बताया रहा तो मेरा मन किया कि मैं आपके साथ वो वीडियो शेयर करूँ तो वीडियो शेयर करने से पहले मैं कुछ एक दोवाते बोलना चाहता है मैं ज़ला टाइम नहीं लूँगा आपका आजकल पेरेंट्स और टीचर्स के दर्मियान एक कोल्ड वार चल रही है तो पेरेंट्स जो हैं वो ये समझते हैं कि ये मानते हैं कि वो मैनत करते हैं और बच्चों को पढ़ाते हैं स्कूल को फीज देते हैं तो जोकी एक्चल में सच्चाई है और उसी वज़े से टीचर को पे मिलते हैं लेकिन यहां पे बात पेमेंट की या लेने देने की नहीं है यहां पे बात आजाती है रेस्पेक्ट की यहां पे बात आजाती है आपकी मैनत की यह वो काम है जैसे आप बॉर्डर पे किसी को खड़ा कर दो और कहो के लड़ो और हाथ में राइफल नहीं डें नहीं कुछ नहीं है और आप लड़ाई करने को बोल रहे हो कि भई जीत के दिखाओ तो वो हालत आज एक टीचर की हो चुकी है कि उसको उसके उपर इतनी ज्यादा बंदिशे हैं तो टीचर हार के ये सोचते है कि ठीक है यार मैं कुछ बोल लूँगा तो मेरे उपर ही बात आएगी तो इससे बेटर है फ्री में मांक्स तो बढ़ने दुआ गया तो पेरेंट्स क्या इस बात को यहीं तक रखते हैं वो दूर की नहीं सोचते हैं कही न कहीं कमी है टीचर की कमी तो आप बता देते हो कही न कि पेरेंट्स की भी कमी है कई बार ना जादा शहद भी ना जादा मेठा भी ना जहर बन जाता है तो इस टाइम पर जिस टाइम पर बच्चों को आपको कंट्रूल करना चाहिए बच्चों को अच्छी अच्छी बाते सिखानी चाहिए आपका बच्चा कुछ गलत करता है तो उसकी सपोर्ट मत करें क्योंकि आजकल कई जगा हमारी कुलीग्स यो हैं उनको देखने में आया है या फेस करने में आया है कि बात कुछ भी नहीं हुई होती और बच्चे घर पे जाके इतना शोर मचाते हैं कि कहते हैं कि बहुत बड़ा कांट होगा जी मेरे उपर बहुत अत्याचार हुआ और पेरेंट्स बोरिये बस तरह लेके स्कूल के उपर चड़ाई कर देते हैं तो आज सच नहीं हैं गवर्मेंट ने बहुत रूल्स बनाए हुए हैं सब कुछ है लेकिन रियली अनुराग भाई आगे बताएंगे मैं अज़ादा टाइम नहीं रूंगा चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना बोले और आगली वीडियो अनुराग भाई और उनका भी चैनल जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा लोनेगा नमस्कार जैन आज मैं आपको दो किसे सुनाता हूँ पहला तो ये कि टीचर ने क्लास में एक बच्चे को डांट दिया क्योंकि उसका शायद काम पूरा नहीं था या कोई शेतानी कर रहा था टीचर क्लास से निकल जै दूसरी क्लास में चली गई वो बच्चा दूसरे बच्चों से यह कहता पाए गया कि टीचर ने मुझे डांटा है तो मैं अपना हाथ काट लूँगा और टीचर को जेल पहुँचा आगा इंट्रेस्टेंग दूसरा किस्सा एक टीचर बच्चों की कॉपी चेक कर रही थी किसी क्लास में जिस क्लास में कर रही थी वो दूसरी क्लास के बच्चे की कॉपी चेक कर रही थी इमर्जेंसी में तो उन्होंने दूसी क्लास में उस क्लास की बच्चे को बुलाया और काम ना पूरा होने पे थोड़ा सा डांट लिया अगले दिन उस बच्चे की मा स्कूल में भुन-बुनाती हुई आई और उसने यह कहा कि मेरे बच्चे को सरयाम दूसी क्लास में पीटा गया और उसकी बेज़ती की गई प्रिंस्पल ने बुलाया प्रिंस्पल से बोली अरे यार प्रिंस्पल मेरे बेटे की सब के सामने बेज़ती की गई है तो मैं भी टीचर की बेज़ती करोगी प्रिंस्पल थोड़ा दमदार था उसने का अगर आप में हिम्मत हो तो करके दिखा दीजे बात खतम हुए एक और कहानी सुनाता हूँ एक वीडियो बहुत वाइरल हो रहा है जिसमें एक सीरियल का वो क्लिपिंग है जिसमें एक पेरेंट टीजर्स मीटिंग का सीन है जिसमें एक लेडी टीचर से कह रही है कुछ बाते हैं ये जो आप टिफिन टिफिन बोल रही है न उसी टिफिन को बना बना कर 80,000 जो साल की फीज देती हूँ न वो इसलिए कि आप इसे पढ़ा है मेरे टिफिन से आपको अपना पगार मिलता है उस पर से ध्यान नहीं अटा सकती मैं अगर इसको 48 टका आते हैं न तो इसमें सरा मुझे नहीं आपको आनी चाहिए विध्यारती डोबा होना वें तो सरा माबाप को नहीं गुरू को आनी चाहिए क्योंकि इनके मार्क आपकी आउड़त दिखाते है टीचर ने का कि आपके बच्चे के 9th क्लास में 48% नंबर है तो थोड़ा ध्यान दीजिए नहीं तो 10th क्लास में रिजल्ट खराब हो जाएगा तो वो लेड़ी यह कह रही है कि मैं आपको 80,000 फीज देती हूँ तो शरम आपको आनी चाहिए मुझे नहीं और मेरी इस फीज से आपका घर चलता है आपको मैं आपका पगार इस से मिलता है बात तो शायर पेरेंट साही कह रही है अब मैं एक चीज पूछता हूँ पेरेंट चाहता है कि बच्चा स्कूल में दाखिल होकर आइंस्टीन बन जाए यह कोई भी एक्स वाइजर नाम ले लिजे सफल बन जाए उसको सब कुछ आ जाए एटिकेट सा जाए लेकिन ना तो टीचर उसको छुए ना डांटे और ना कुछ बात करे क्योंकि उससे उसके बच्चे की इज़त पे खत्रा है ऐसे ही लगता है अधिकार आपने बच्चे पे टीचर को दिये है एक चौकीदार के जो सिब देख सकता है कुछ कर नहीं सकता जिसके हाद में न डंडा है ना बंदूख है ना कुछ है अधर कोई चोड़ी कर रहा होगा तो बस देख लेगा और बता देगा कि इसने चोड़ी है कि आप चाहते हैं कि बच्चा अब्दूलकलाम और अटलव्यारी वाचपी बन जा है क्या इतने अधिकारों पे पॉसिबल है आप माबाप का अधिकार दे पाएंगे टीचर्स को ना आप देना चाहते और ना आप दे पाएंगे आपने कहा ना मारेंगे ना डाटेंगे ना बोलेंगे क्योंकि हम पैसा दे रहे हैं तो आप पढ़ाईए और उसको अच्छा इंसान बनाईए पॉसिबल नहीं है अगर ऐसा इंस्टेंस होगा कि टीचर की इज़त पे बात आएगी डिसकेशन ही होगा कि टीचर की इज़त और बच्चे की इज़त में किसकी इज़त इंपॉर्टन्ट है पेरिंट के लिए शाद बच्चे की इज़त इंपॉर्टन्ट है एज इन इंसान लॉजिक के इसाब से गुरू शेशे परंपरा के इसाब से टीचर की इज्ज़त पे बात आएगी, तो क्या आपको लगता है जो वो टीचर वो भी उसी हार्डमार्स का इनसान है, जिसके आप हैं, उसी समाथ से आता है, जिससे आप आते हैं, क्या वो आपके बच्चे को अब इंटरेस्ट के साथ पढ़ा पाएगा रोकता, आप इस कीपैसिटी में हैं कि सामने वाला गलत कर रहा है तो इसको सुधार पाएं पिर भी आप उसको गलत करने देते हैं क्योंकि आप नहीं चाहते कि बाद विखले और आप पर भाब रहे यही हो रहा है और यही होगा जितना इंटेफिरेंस पेरेंट्स का और सरकार के फालतु नियमों का स्कूल के डेली ऑपरेशन्स में है न यही होगा नुकसान किसका होगा टीचर का नुकसान किसका होगा स्क वीडियो में लेडी कह रही है कि 48% आये हैं आपकी गलती है, कल को उसके 8% और कम होंगे, 40 आएंगे, फिर 30 आएंगे, फिर शुरू होगा नंबर बढ़ाने का कि असी में से 20 मार्क्स बोर्ड के एक्जाम में आये हैं और पेरेंट आके बहस कर रहा है यहां पर हम से, कि जो इ हमारी, समझ में नहीं आड़ा मुझे, यह सिस्टम नहीं रुका, यह प्राक्टिस नहीं रुकी, यह 99, 98, 95, 90, इस सब खोकले मार्क्स धरातल पर आ जाएंगे, क्योंकि टीचर भी बला टालेंगे, कि चलो मरने दो हमें क्या करने, पेरेंट खुश रहेंगा, अल्टिमेट नुकसान बच्चे का होगा, और उससे बड़ा नुकसान आपका होगा, सबने आप पालते हैं बच्चों को लेकर, कि वो बड़ा इंसान बनेगा, लेकिन ना तो आप उसको ग्राउन दे रहे हैं, ना आपको नरिश्मेंट दे रहे हैं, डाट, फटकार, डर, यह भी एक इ तो डिमीन दे स्कूल संदे टीचर, मेरा वीडियो भी सब लेट करिये, कि टीचर सब कुछ करने को तयार है, आप उस पे विश्वाज जताइए, आप उसको वो अधिकार दीजिए, जो आप अपने बच्चे पर चाहते हैं, कोई बेवकूफ नहीं होता कि बच्चे को जान से मार देगा, मार और डर में अंतर होता है, और मैं समझता हूँ कि जो इस प्रोफेशन में है ना, वो आप से जादा जानता है, सोचने की जरुवत है, सोचेगा जान, नमस्कार, जैन लेकिन जाते जाते मैं सिर्फ एक बात कहना जाता हूँ, कि भगवान जिनको हम अपना सब कुछ समझते हैं, जहां पे जाके हम खुद को रिलाक्स फील करते हैं, उनकी मूरत जो होती है, उसकी जो मूरत है, भगवान की जो मूरत है, उसको सुन्दर बनने के लिए बहुत थाप सहनी पड़ती है, चोटें सहनी पड़ती है, और वो जो गुमहार और वो जो मूरतिकार जो है न, उसको गुरू होता है, एक तरह से, वो उसको तराश रहा होता है, तराशता है उसको, तो चोटें में लगती है और वो पॉलिश करके प्यार से उसको सहलाता भ लाक शब्स्सक्राइब धियुक्त